SUBRAMONEY डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज का जो टॉपिक है थोड़ा कठिन है। आपको अपने परिवार से कहना है कि आप ये कुछ चीज़ें अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। मैं बैकग्राउंड दे देता हूँ। आप इक्यावन बावन साल के हो, आपने शादी की, आपकी डिवोर्स हो गई। उस पहली शादी का आपका एक लड़का है जो अभी अठारह साल का है और वो विदेश जाना चाहता है पढ़ाई करने के लिए। उसका खर्चा है अस्सी लाख। आपने दोबारा शादी की, उसमें आपकी बेटी है, वो अभी छठी क्लास में है और उसके भी आगे पढ़ाई के खर्चे आने वाले हैं। आपके पास सब मिला के दो करोड़ रुपया है, मतलब कहीं पे निवेश किया हुआ वगैरह। उसके सिवा आपका पीएफ है, पब्लिक प्रोविडेंट फंड, कंपनी का जो प्रोविडेंट फंड वो है। आपके पास एक घर है, उसके अच्छी अच्छी सी घर है आपके पास, लेकिन उसके सामने लोन है जो आप चुका रहे हो और आप टेलीकॉम इंडस्ट्री में हो। और अभी आप ये आपके बेटे ने कहा है मुझे अस्सी लाख चाहिए, मुझे बाहर जाना है, स्विट्ज़रलैंड जाना है पढ़ाई करने के लिए। आप ना कैसे बोलोगे उसको? इसका प्रॉब्लम आपने ही खड़ा किया है, क्योंकि आप अपने बच्चों को लेकर के फॉरेन वेकेशंस पे जाते हो। अभी तक तीन बार गए हो, मतलब इन्हों इन तीनों ने देखा है कि आप जाते हो। आपने अभी अभी एक गाड़ी खरीदी है, साठ पैंसठ लाख की गाड़ी, जिसमें कंपनी ने थोड़ा पैसा डाला, आपने थोड़ा पैसा डाला और बाकी का लोन लेकर के आप ईएमआई से चुका रहे हो। मतलब किसी को पता ही नहीं है कि आपके पास पैसे नहीं है। मतलब आपके पास जो दो करोड़ रुपया है वो तो आपके बेटी के खर्चे में या बेटे के खर्चे में चला जाएगा, आपके लिए रिटायरमेंट के लिए कुछ भी नहीं है। या अगर आप बोलोगे ये दो करोड़ आपके रिटायरमेंट के लिए है तो वो भी काफ़ी नहीं है, क्योंकि आपके लाइफस्टाइल के हिसाब से जब हमने कैलकुलेट किया तभी आपको तो अठारह करोड़ की ज़रूरत थी रिटायरमेंट के लिए, तो ये दो करोड़ तो किस खेत की मूली है जैसे कहते हैं। तो आप ये कहने वाले कैसे हो अपने घर वालों से कि ये आप अफोर्ड नहीं कर सकते और आपकी नौकरी कभी भी जा सकती है। अगर नौकरी चली गई तो आप क्या करोगे, क्या खाओगे, ये मैं कहाँ से चुकाओगे? ये सब प्रॉब्लम इसलिए हुआ कि आप में कभी हिम्मत ही नहीं हुई कि घर वालों से बोलें कि भाई मैं ये अफोर्ड नहीं कर सकता। आपकी बीवी ने बोला कि हमको बाहर जाना है तो आप चले गए, आपकी बीवी ने बोला हमको वेकेशन के लिए गोवा जाना है तो आप चले गए। गोवा में, गोवा जाना कोई बुरी बात नहीं है, गोवा में जाके आप चार दिन फाइव स्टार डिलक्स में ठहरे तो वो सब खर्चा आपने आपने सोचा भी नहीं कि आपको रिटायरमेंट के लिए पैसे बचाने हैं, आपके बच्चों की पढ़ाई के लिए पैसे बचाने हैं। मतलब आप अपने आप से झूठ बोल रहे थे कि ये सब आप अफोर्ड कर सकते हो। सच्ची बात यह है कि आप अफोर्ड नहीं कर सकते। ये आपको बोलेगा कौन?
ये आपका फाइनेंशियल प्लानर या फाइनेंशियल एडवाइज़र तो नहीं बोलेगा, वो बोलेगा सर इतना आप निवेश करोगे तो इतना हो जाएगा, आपका रिटायरमेंट के लिए इतना चाहिए। आप नहीं करोगे तो वो क्या करेगा, आपके कान पकड़ के करवा तो नहीं सकता। तो आपने फाइनेंशियल प्लानिंग नहीं की, आपके पास क्रेडिट कार्ड है जिसमें आप हमेशा खर्च करते हो और टाइम पे चुका देते हो, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर ये अब कहना आपकी प्रॉब्लम है, सोच लीजिए आप कैसे कहने वाले हो। मुझे तो सिर्फ पूछना था, आप डिसाइड करो आप कैसे कहने वाले हो। Thank you.